नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का udaan ias academy के ई लर्निंग प्लेटफॉर्म में। वर्तमान में हमारे द्वारा जो श्रृंखला चलाई जा रही है उसी कड़ी में मैं आपके सामने फिर से उपस्थित हुआ हूं और अर्थव्यवस्था के कुछ प्रश्नों पर हम फिर से चर्चा करेंगे। आगे बढ़ने से पहले आप सभी के लिए एक जानकारी है कि 12 जून से हमारा एसआई का टेस्ट सीरीज चालू हो चुका है, जिसे आप अवेल कर कर से एसआई की तैयारी में अपना बेहतरी कर सकते हैं। इसके साथ साथ मोस्ट अवेटेड हमारा जो टेस्ट सीरीज है लॉन्ग टर्म का cgpsc प्री को लेकर, वो 26 जून से शुरू हो रहा है, जो कि 29 जनवरी 2023 जब आपका प्री होगा अगले साल का, तब तक चलेगा ये। आप इसे ज्वाइन कीजिए और इसका बहुत लाभ आप उठाइए। ऑनलाइन फीस और ऑफलाइन फीस यहाँ पर दी हुई है। अधिक जानकारी के लिए आप हमारे हेडक्वार्टर में फ़ोन कर सकते हैं। बढ़ते हैं पहले प्रश्न की ओर। पहला प्रश्न हमारा पहला प्रश्न हमारा भारतीय महिला बैंक की स्थापना से संबंधित है। भारतीय महिला बैंक की स्थापना कब की गई थी ये पूछा जा रहा है। ऑप्शन नंबर ए 2013 को, ऑप्शन नंबर बी 2014 है, फिर ऑप्शन नंबर सी 2015 और ऑप्शन नंबर डी 2016। जो भारतीय महिला बैंक है दोस्तों, उसकी स्थापना 19 नवंबर 2013 को की गई थी। तो उत्तर तो आप सभी को पता चल गया है कि इसकी स्थापना कब की गई है, ऑप्शन नंबर ए 2013 को। 2013 को इसकी स्थापना होती है और डेट रहेगा 19 नवंबर को। 19 नवंबर को इंदिरा गांधी जी का क्या है, जन्म दिवस था, उसी दिन इसकी स्थापना की जाती है। और इसका जो मुख्यालय है वो आपको दिल्ली में मिलेगा। इसका मुख्यालय कहाँ मिलेगा आपको, दिल्ली में। और इसकी जो प्रारंभिक पूंजी थी वो हजार करोड़ रुपए थी। हजार करोड़ की प्रारंभिक पूंजी के साथ इस बैंक की शुरुआत की गई थी। महिला बैंक क्यों? क्योंकि इसमें जो भी प्रबंधक होने थे, जो भी कार्यक्रम होने थे, जो भी कार्यकर्ता थे, वे सभी महिला थे। लेकिन वर्तमान में इसकी स्थिति यह है कि 2016 में इसे एसबीआई के साथ मर्ज कर दिया गया। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के साथ इसे क्या है, मर्जर कर दिया गया और वर्तमान में यह बैंक एसबीआई के तहत संचालित हो रही है। वर्तमान में पूरा कार्यभार एसबीआई के पास है इसका, महिला बैंक का। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा प्रभावी राजस्व घाटा को लेकर है कि प्रभावी राजस्व घाटा की जो अवधारणा है वो कब प्रस्तुत की गई है। पहली बात तो ये समझ लेते हैं प्रभावी राजस्व घाटा क्या है और इसे कब लाया गया भी। होता क्या है कि हम जब राजस्व घाटे की बात करते हैं, राजस्व घाटा राजस्व खाते पर जो व्यय है और जो आय है, जो भी हमारा राजस्व खाता है उसमें जो व्यय होगा और जो आय होगा, व्यय आय से अधिक होने पर क्या होगा, राजस्व घाटा उत्पन्न हो जाएगा। मतलब व्यय हमारा ज्यादा हो चुका है, आय हमारा क्या है, कम है, वो भी कौन सा, राजस्व का। राजस्व व्यय में दोस्तों देखेंगे तो आपको बहुत सारी मदें दिखेंगी, बहुत चीज, जैसे ब्याज का भुगतान होता है, पेंशन दिया जाता है, कर्मचारियों के भत्ते होते हैं इसमें, सरकारी कार्यालय के खर्च भी होते हैं, उसके साथ साथ अनुदान दिया जाता है। ये जो अनुदान है ये राज्यों को दिए जाते हैं, ये इंपॉर्टेंट अनुदान होते हैं जो कि केंद्र सरकार के राजस्व व्यय वाले हिस्से में चले जाते हैं। यदि मैं बजट की संरचना बनाऊंगा तो इसमें कैसे इसे शो करेंगे, एक साइड हम लिखते हैं आय को और एक साइड लिखते हैं हम व्यय को। व्यय में भी कौन-कौन सा व्यय, तो राजस्व व्यय और एक होता है पूंजीगत व्यय। सेम केस कहां हो जाएगा, आय के साथ भी होगा, राजस्व आय होगा और एक हो जाएगा पूंजीगत आय। जब हम बात करते हैं राजस्व व्यय की और राजस्व आय की, तो मैंने बताया कि व्यय क्या हो जाता है, आय से ज्यादा हो जाता है। व्यय में यदि मैं एक हिस्सा देखूं तो अनुदान का होता है, ये अनुदान राज्यों को दिए जा रहे हैं। राज्य इस अनुदान से क्या कर सकता है कि कुछ एसेट्स बना सकता है, जैसे सड़क, बांध, इन टाइप की चीजों को क्या करेगा, वो बनाएगा। अब जब वो सड़क बना रहा है, बांध बना रहा है, तो मैं इस खर्चे को क्या करूंगा, राजस्व व्यय में न रखकर मैं इसे पूंजीगत खर्चे में डाल दूंगा। क्यों ऐसा? क्योंकि जो राजस्व व्यय है, हम उसे ये मानते हैं कि वो क्या है, अनुत्पादक है। एक अवधारणा प्रस्तुत की जाती है राजस्व व्यय को लेकर कि जो राजस्व व्यय होते हैं वे अनुत्पादक प्रकार के होते हैं। लेकिन यदि मैं अनुदान दिया, राजस्व व्यय में मैं किसी राज्य को अनुदान देता हूं तो वो उससे सड़क बना रहा है जो कि उत्पादक है। तो केंद्र सरकार ने यहां पर यह कहा कि उनके द्वारा जो भी अनुदान दिया जा रहा है उससे कुछ ना कुछ व्यय इस प्रकार का हो रहा है जिससे कि पूंजीगत आय में उसे शामिल कर लेना चाहिए। क्यों? क्योंकि वो क्या है, उत्पादक है, उत्पादन दे रहा है, एक बार खर्चा होगा लेकिन साल साल क्या है, चलते रहेगा। तो इस अवधारणा को लेकर उन्होंने क्या कहा कि यदि मैं राजस्व घाटे में से जो राजस्व घाटा हो रहा है उसमें मैं से अनुदान को घटा देता हूं, लेकिन उन अनुदानों को जिससे क्या होता है, परिसंपत्तियों का निर्माण होता है, जिससे परिसंपत्ति का निर्माण होता है, मैं उन अनुदानों को क्या कर दूंगा, यहां से हटा दूंगा, तो फिर मुझे जो मिलेगा वो क्या होगा, प्रभावी राजस्व घाटा प्राप्त होगा।
और ये जो अवधारणा है प्रभावी राजस्व घाटे की, वो 2011-12 से आई थी। 2011-12 के बजट से प्रभावी राजस्व घाटे की अवधारणा को प्रस्तुत किया गया था। यहाँ पर सरकार अपने राजस्व घाटे को ना कम शो करने का प्रयास कर रही थी कि उनका जो असली राजस्व घाटा है, है ना, उसमें से हम अनुदान को घटाना चाहिए। क्यों? क्योंकि उस अनुदान से क्या बन जा रहा है, तो कुछ परिसंपत्ति बन जा रही है जिसको हम कहाँ रख सकते हैं, तो पूंजीगत आय में रख सकते हैं। और उसके बाद जो भी आएगा वो क्या बनेगा, तो वो प्रभावी राजस्व घाटा बनने लगेगा। इस प्रकार की अवधारणा क्या कहलाएगी, प्रभावी राजस्व घाटा कहलाएगी। अब बात करते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है केंद्रीय बिक्री कर क्या है? इंपॉर्टेंट है, ठीक। क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि इसे जीएसटी में शामिल कर लिया गया है। केंद्रीय बिक्री कर क्या होता है दोस्तों कि दो राज्य है, मान लेते हैं राज्य ए और राज्य बी, ए प्रकार का राज्य और बी प्रकार के राज्य। यहाँ कोई वस्तु का उत्पादन होता है लेकिन बिक्री इसकी कहाँ होती है, तो इस क्षेत्र में होती है, ठीक है। और जो जीएसटी है, है ना, वो तो डेस्टिनेशन बेस्ड टैक्स है, जहाँ पर बिकेगा वहाँ पर उसका क्या है, जीएसटी कलेक्शन हो जाएगा। तो केंद्रीय बिक्री कर क्या होता था पहले, जीएसटी से पहले, इस राज्य का वस्तु जो इस राज्य में बिक रहा है, इन दोनों के बीच में जो व्यापार हो रहा है, अंतरराज्यीय व्यापार, इस पर सेंट्रल गवर्नमेंट क्या लगा लेगी, केंद्रीय बिक्री कर लगाएगी। और इसका वसूल भी सेंट्रल गवर्नमेंट करेगी। और जब वसूल कर लेगी तो इन दोनों राज्यों में फिर से इसे क्या कर दिया जाएगा, विभाजित कर दिया जाएगा। यही केंद्रीय बिक्री कर होता था। वर्तमान में केंद्रीय बिक्री कर को आईजीएसटी के नाम से जाना जाता है, इंटीग्रेटेड जीएसटी के नाम से इसे समझा जाएगा। ये क्या है, आज के समय में केंद्रीय बिक्री कर है। तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा, पहला ऑप्शन पढ़ते हैं, राज्य के अंदर उत्पादित वस्तु पर राज्य कर, नहीं, उत्पादन कर है ही नहीं है। अंतरराज्य की बिक्री की दशा में कर, जी हाँ, ये एक राज्य से दूसरे राज्य, दूसरे राज्य कोई बिक्री हो रही है उस कंडीशन में ये कर है। तीसरा उत्पादन पर कर, नहीं, उत्पादन पर कर है ही नहीं, पहली बात तो कैंसिल। तो इसका आंसर क्या है, अंतरराज्य की बिक्री की दशा में जो कर लगेगा वो क्या है, केंद्रीय बिक्री कर होगा। अगला प्रश्न हमारा है, कितने रुपए तक के निवेश को सूक्ष्म उद्योग या विनिर्माण उद्योग में रखा गया है? समझिएगा बात को, है ना, कितने रुपए तक के निवेश को विनिवेश या फिर इसको सेवा भी लिख सकते हैं, बताता हूं ऐसा क्यों। ये जो सेक्टर है एमएसएमई सेक्टर का प्रश्न है। सूक्ष्म उद्योग, लघु उद्योग और मध्यम उद्योग के बारे में प्रावधान कर रहा है कि इनमें क्या-क्या, कैसे कैसे आप इसको क्या करेंगे, निवेश करेंगे तो उनको शामिल किया जाएगा। इसकी अवधारणा सन 2006 में आती है। 2006 के अधिनियम से लघु, सूक्ष्म और मध्यम उद्योग की अवधारणा आती है। पहले कैसे डिवीजन किया गया था, तो पहले विनिर्माण और सेवा क्षेत्र दोनों को अलग माना गया था।
विनिर्माण को और सेवा क्षेत्र को अलग-अलग माना गया। उसके साथ यह बताया गया कि कितने रक, कितने रुपए तक के निवेश को, जो इनके संयंत्र होते हैं, मशीनरी होते हैं, उनमें निवेश को लेकर इसको अलग-अलग किया गया। सूक्ष्म उद्योग, लघु उद्योग और मध्यम उद्योग की बात की जा रही है। सूक्ष्म उद्योग 25 लाख तक के विनिर्माण में आ जाएगा, जो 25 लाख तक की राशि विनिर्माण में, और 10 लाख तक के अगर आप इन्वेस्टमेंट करते हैं तो वो कहाँ आ जाएगा, सेवा क्षेत्र में। याद रखिएगा, सूक्ष्म उद्योग कहलाएगा यदि आप विनिर्माण के क्षेत्र में 25 लाख तक का क्या कर रहे हैं, निवेश कर रहे हैं, सेवा क्षेत्र में 10 लाख तक का निवेश कर रहे हैं, तो फिर क्या है, वो सूक्ष्म है। 25 लाख से लेकर यदि आप 5 करोड़ तक का निवेश करते हैं तो फिर वो लघु हो जाएगा, और 5 करोड़ से आप बढ़कर 10 करोड़ तक का निवेश करते हैं तो वो कहाँ आ जाएगा, मध्यम में आ जाएगा। उसी प्रकार से यहाँ पास है 10 लाख से लेकर 2 करोड़, और यहाँ पास 2 करोड़ से लेकर 5 करोड़ तक का निवेश है। ये 2006 में हुआ करता था, लेकिन अब यहाँ पास परिभाषा चेंज कर दी गई है। अब जो 2020 में वित्त मंत्रालय ने यहाँ पास जो इसके लिए नोटिफिकेशन निकाला 2020 में, इसको चेंज किया। चेंज करके ये कहा कि अब निवेश के साथ हम क्या देखेंगे, कारोबार को भी देखेंगे कि आपका एक वर्ष का कारोबार क्या है, मतलब टर्नओवर को भी देखा जाएगा। तो दोनों को मिक्स कर दिया गया, निवेश और टर्नओवर को, और विनिर्माण और सेवा को एक ही मान लिया गया कि आप टर्नओवर के हिसाब से बताइए, हम केवल सूक्ष्म, लघु और मध्यम देखेंगे, बाकी हमसे कोई मतलब नहीं है। ठीक, कैसे नहीं है भाई, तो निवेश और यहां पर कारोबार की बात होती है। इसमें सबसे पहले सूक्ष्म, फिर लघु और फिर मध्यम। यदि मैं एक करोड़ तक का निवेश करता हूं तो फिर वो सूक्ष्म कहलाएगा। यदि मैं 10 करोड़ तक का निवेश करता हूं तो फिर वो लघु, यदि मैं 50 करोड़ तक का निवेश करता हूं तो वो मध्यम में चले जाएगा। चाहे वो विनिर्माण हो चाहे सेवा हो, डजंट मैटर, उससे कोई मतलब नहीं है। ठीक, हमको केवल लघु, सूक्ष्म और क्या देखना है, मध्यम को देखना है। यदि यहाँ पास कारोबार 5 करोड़ तक का है, यहाँ पास 50 करोड़ तक का है और यहाँ पास 250 करोड़ तक का है, तो फिर वो क्या है, सूक्ष्म, लघु और मध्यम है। यदि मान लेते हैं, यदि मान लेते हैं, ठीक, ये लेस देन का साइन है। यदि मान लेते हैं एक उद्योग आपने लगाया जिसमें आपने निवेश एक करोड़ से नीचे क्या किया है, लेकिन आपने क्या किया ना, टर्नओवर छह करोड़ का कर दिया, तो आप क्या है, कारोबार वाले में यहां पर छह करोड़ यहां पर आ जाएगा, तो आपको लघु मान लिया जाएगा। आपको जो माना जाएगा वो लघु माना जाएगा। यदि आपने मान लो निवेश किया दस करोड़ का और टर्नओवर पचास करोड़ के प्लस कर दिया, दस करोड़ से कम का निवेश किया है लेकिन टर्नओवर पचास करोड़ क्रॉस कर दिया, तो आप मध्यम में आ जाएंगे। तो निवेश के साथ साथ कारोबार को मर्ज किया गया और यहां पास विनिर्माण और सेवा का जो यहां पास कॉम्बिनेशन था उसको मिक्स कर दिया गया। आप कुछ भी में आ सकते हैं अब। तो इसके हिसाब से निवेश की जो राशि होगी वो सूक्ष्म के लिए वो एक करोड़ हो जाएगी। आई बात समझ में? तो एक करोड़ यहाँ पास क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। इस टेबल को आप याद रखिएगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, F R B M act को लागू किया गया था कब?
ठीक है, राजकोषीय उत्तरदायित्व, राजकोषीय उत्तरदायित्व बजट प्रबंधन अधिनियम 2003 में यह आया था। इसके लागू होने का डेट था 26 अगस्त 2003। ऑप्शन देख लेते हैं, 24 अक्टूबर नहीं, 24 अगस्त नहीं, 26 नहीं, क्या है 26 अगस्त। वो 26 अक्टूबर नहीं, कब है? 26 अगस्त 2003 को इसे क्या कर दिया गया था, लागू कर दिया गया था। नाम से समझिएगा, राजकोषीय उत्तरदायित्व बजट प्रबंधन अधिनियम। यहां पर यह प्रयास किया गया कि अब जो फाइनेंशियल ईयर अगले साल आएगा 2004-5 से, उसके बाद हम 2008 तक क्या करेंगे, तो फिजिकल डेफिसिट मतलब राजकोषीय घाटा और रेवेन्यू डेफिसिट मतलब राजस्व घाटे को हम क्या करेंगे, तो कम करेंगे। कितना कम करेंगे, तो जीडीपी के तीन प्रतिशत तक कम कर देंगे, इसे तीन प्रतिशत में जाके रोक देंगे और जीडीपी के जीरो परसेंट क्या हो जाएगा, रेवेन्यू डेफिसिट जीरो परसेंट कर दिया जाएगा। कैसे कम करेंगे भाई, तो प्रत्येक वर्ष पॉइंट फाइव परसेंट की कमी की जाएगी और इधर प्रत्येक वर्ष पॉइंट थ्री परसेंट की कमी की जाएगी। बाद में पता चला कि इतना तो पॉसिबल नहीं हो पा रहा है, तो इस क्राइटेरिया को, समय सीमा को 2009 तक के लिए बढ़ा दिया गया, लेकिन फिर भी आगे ये पूरा नहीं हो पाया। तो बाद में 2016 में एक एन के सिंह समिति बनाई जाती है, एन के सिंह समिति बनाई जाएगी और उसके बाद 2022-23 तक इसे ढाई परसेंट करने का क्या है, प्रावधान करने का है। ठीक है, यदि इसमें कुछ और अपडेट मिलता है तो उसके लिए भी मैं अगले बार क्या है वीडियो ला दूंगा। इसमें कुछ और अपडेट भी हो सकते हैं फाइनेंशियल ईयर को देखते हुए। तो अभी वर्तमान में आप इतना ही याद रखना है कि एफआरबीएम एक्ट राजकोषीय उत्तरदायित्व बजट प्रबंधन अधिनियम 26 अगस्त 2003 को लाया गया है। क्यों लाया गया है, तो जो राजकोषीय घाटा है और जो रा-, राजस्व घाटा है उसे कम करने के लिए, उसे जीडीपी के कुछ प्रतिशत तक ही रोकने के लिए लाया गया है। इंपॉर्टेंट है, कई बार इसे पूछा जाता है, मेंस में भी इससे रिलेटेड कई सारे प्रश्न पूछ लिए जाते हैं। आगे बढ़ते हैं, अगला है किस औद्योगिक नीति में कोर उद्योग की अवधारणा को प्रस्तुत किया गया था। पहली बात तो औद्योगिक नीति है ना, भारत में क्या है, जो भी उद्योग हैं उनको लेकर क्या सरकार की रणनीतियां हैं, किस प्रकार के वो श्रेणी का उद्योग बनाना चाहते हैं, उनका क्या विजन है, वो सब औद्योगिक नीति में वो दर्शा देते हैं। इसी क्रम में सबसे पहली औद्योगिक नीति हमारा 1948 को आया था। फिर हमारा जो अगला औद्योगिक नीति था 1956 को आया, फिर 1973 को आया और फिर 1977 को आया, फिर 1980 को आया, फिर 1986 को और लास्ट वाला जो आता है उन्नीस सौ इक्यानवे को। इतने सारे औद्योगिक नीति बन चुके हैं। राष्ट्र विनिर्माण नीति भी आई है, है ना, 2011 की है। लेकिन औद्योगिक नीति की अगर बात करें तो ये काम क्या है आपका, 1948 में जब प्रथम औद्योगिक नीति आती है तो उद्योगों की चार श्रेणियां बनाई जाती हैं।
कि भारत में उद्योग की चार श्रेणियां होंगी। ठीक, एक श्रेणी में केवल तीन व्यापार होंगे जो पूरे के पूरे सरकार के कंट्रोल में काम करेंगे, पूरे तरीके से सरकार के कंट्रोल में होगा। फिर एक में रखा जाएगा छह उद्योगों को, जिसमें यह कहा जाएगा कि जो पुराने निजी उद्योग चल रहे हैं, जैसे कोयला, खनिज, पेट्रोलियम, सीमेंट, उर्वरक, ये सबको लेकर जो पुराने निजी चल रहे हैं वो चलते रहेंगे। अब वर्तमान में कौन स्थापित करेगी, तो सरकार स्थापित करेगी, पुराने वाले भी काम करेंगे। फिर सी श्रेणी में 18 उद्योग को रखा गया और यह कहा गया कि इसमें सरकारी कंपनी स्थापित करेगी, नियंत्रण रखेगी और काम कौन करेगा, तो निजी क्षेत्र काम करेगा। बाकी जो कुछ भी बता वो किसके हाथों में चला गया, तो निजी क्षेत्र के हाथों में चला गया। तो इस प्रकार से सरकार के साथ निजी क्षेत्र भी यहाँ पर काम करना चालू किया था। दैट्स वाई इसे मिश्रित अर्थव्यवस्था भी कहते हैं। जहां पर आपको सरकारी और जहां पर निजी आपको दिख जाए वो क्या हो जाएगा, मिश्रित अर्थव्यवस्था हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पर मिक्स्ड इकोनॉमी है। फिर 1956 में इस श्रेणी को खत्म करके तीन श्रेणी बनाई गई, सरकार, सरकारी नियंत्रण में निजी और पूरा निजी। तो ये हो गया क्या, तीन श्रेणी। फिर 1973 में कोर उद्योग का कॉन्सेप्ट आ जाता है, कोर उद्योग का। और यहां पर ना सूक्ष्म, लघु और मध्यम उद्योग का कॉन्सेप्ट लेके आ जाते हैं। कब, 1956 में। 1977 में हम आगे देखते हैं तो जिला उद्योग केंद्रों के बारे में कहा जाता है। जिला उद्योग केंद्रों के बारे में यहाँ पर से डीसीआई के बारे में प्रावधान किया जाता है। फिर 1980 में एमआरटीपी की सीमा को बढ़ाई जाती है, एमआरटीपी। अच्छा, एमआरटीपी का जो सीमा है ना वो उन्नीस सौ उनहत्तर से आया। उन्नीस सौ उनहत्तर में एक और औद्योगिक नीति रहेगा जिसमें एमआरटीपी का प्रावधान किया जाएगा, एकाधिकार प्रतिबंध व्यापार प्रक्रिया। ठीक है, यहाँ पर क्या है कि बाजार में एकाधिकार ना हो जाए, मोनोपोली ना हो जाए, इस कारण से एमआरटीपी 1969 को लाया गया। इसकी सीमा उस समय तक 25 करोड़ कर दी गई थी, फिर इसको बढ़ाकर 50 करोड़ किया गया, फिर देन इसे फर्दर आगे बढ़ाया जाता है और इसे 100 करोड़ तक की सीमा तक लेके आते हैं। बाद में एमआरटीपी की सीमा कोई मायने नहीं रखती, इसकी सीमा को नल एंड वॉइड कर दिया जाता है और उन्नीस सौ इक्यानवे में एलपीजी की नीति लाई जाती है। इतना सब कुछ इसमें याद करना है। तो आपको आंसर पता चल चुका है कि कोर उद्योग की जो अवधारणा है वो 1973 से क्या है, शामिल की गई है, किसमें, औद्योगिक नीति में। ठीक है, तो याद रखिएगा कोर उद्योग के बारे में। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, प्रथम औद्योगिक नीति 1948 में बनी। अच्छा, कूट है इसमें, है ना, कूट के बारे में बोल रहे हैं, ठीक है, पहला तो सही है, प्रथम औद्योगिक नीति सन 1948 में बनी। फिर उद्योगों को तीन श्रेणी में रखा गया प्रथम औद्योगिक नीति में, नहीं ये गलत हो जाएगा। अभी देखा ना इसमें चार श्रेणियां बनाई गई थी। द्वितीय औद्योगिक नीति में लघु कुटीर और मध्यम उद्योग, हाँ ये सही है, ठीक है, कुटीर उद्योग मध्यम उद्योग के बारे में, तो मतलब पहला सही है और तीसरा भी क्या है, सही है। इसका ऑप्शन अगले पेज में होगा। फिर पहला और तीसरा सही, दूसरा गलत था तो ये कट जाएगा, दूसरा गलत है ये हट गया, ये हट गया, दूसरा गलत है तो हट ही गया। तो ऑप्शन नंबर डी क्या हमारा क्या हो जाएगा, उत्तर हो जाएगा कि पहला और तीसरा क्या है, सही है। आसान प्रश्न था ये। अगला प्रश्न हमारा करंट से रिलेटेड है, यहाँ पर ग्रोथ रेट को है कि वित्तीय वर्ष 2021-22, 2021-22 में भारत का जो जीडीपी ग्रोथ रेट अभी जो आया है वो कितना निकल के आया। तो इसका फैक्चुअल क्वेश्चन है ये 8.7% हमारा जो ग्रोथ रेट है एक साल का वो कितना है, 8.7% है। इंपॉर्टेंट ये है समझना कि ये ग्रोथ रेट रियल जीडीपी का ग्रोथ रेट होता है। रियल जीडीपी का क्या है, ये वृद्धि दर होता है। कैसे वृद्धि दर रियल जीडीपी का, तो यहाँ पास ये किया जाता है कि जब कभी भी हम ग्रोथ रेट निकालेंगे यहाँ पर तो 2011-12 के मार्केट प्राइस को पकड़ेंगे, 2011-12 के मार्केट प्राइस को पकड़ेंगे और इसके साथ हम इससे पहले का वित्तीय वर्ष 2020-21 का उत्पादन देखेंगे कि 20-21 में कितना उत्पादन हुआ था और 20-21 के उत्पादन से हम 2021-22 के उत्पादन को कंपैरिजन करेंगे कि इस साल कितना उत्पादन हुआ है। लेकिन इसके लिए जो प्राइस रखेंगे वो कहां से रखेंगे, तो इसके लिए भी सेम प्राइस और इसके लिए भी क्या है, सेम प्राइस 2011-12 का। मतलब जो आधार वर्ष, जो बेस वर्ष होता है उसका हम लोग क्या रखते हैं, प्राइस रखते हैं। उसके आधार पर यहाँ पर कैलकुलेशन किया जाता है। मैं एक यहाँ पर क्या है एग्जाम्पल भी ले सकते हैं। जैसे यहाँ पर मान लेते हैं कि दस रुपए का कोई एक पैकेट मैगी था, मान लो मैगी है, दस रुपए पैकेट था, ठीक है। प्रोडक्शन कितना हो रहा है मुझे नहीं पता, कोई दिक्कत नहीं, यहाँ पास के जीडीपी का हमको लेना देना भी नहीं है, ठीक। इस साल क्या होता है कि ये दस रुपए का ही मैगी पैकेट है और सौ रुपए का क्या है उत्पाद, सौ पैकेट का उत्पादन होता है, सौ पीस का, तो जीडीपी कितना हो जाएगा, हजार रुपए का जीडीपी हो जाएगा। सेम केस यहाँ पर दस रुपए ही रहेगा क्योंकि स्टेबल मार्केट प्राइस है, मार्केट प्राइस स्टेबल है, लेकिन यहाँ पर उत्पादन 120 पैकेट का हुआ है, मतलब ये कितना हो गया, बारह सौ रुपए का उत्पादन हो गया है। इसका मतलब है बीस परसेंट का क्या मिला है हमें, ग्रोथ रेट मिला है। ये बीस परसेंट का ग्रोथ रेट क्यों मिला, क्योंकि यहाँ पर प्रोडक्शन में क्या हुई, बढ़ोतरी हुई है। तो जो रियल जीडीपी का ग्रोथ रेट है वो क्या दर्शाता है दोस्तों कि आपके यहाँ प्रोडक्शन में कितना बढ़ोतरी हुई है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर प्राइस तो सेम है। मैं अगर बेस ईयर का प्राइस लेके सब कुछ कैलकुलेट कर रहा हूं और मैं कंपैरिजन कर रहा हूं तो इन दोनों के बीच में कंपैरिजन करने की चालू करूंगा तो हमको यह पता लगेगा कि यहाँ पास और यहाँ पास में कितने का अंतर है, तो 20% का अंतर है। मतलब पिछले बार से मुझे कितना 20% का ज्यादा प्रोडक्शन हुआ। मुझे तो केवल ये वाला डाटा पता है ना, तो पिछले साल के डाटा को मैं क्या कर लूंगा, एनालाइज कर लूंगा और यहाँ पर बता दूंगा कि 20% का ग्रोथ हुआ है। सेम तरीके से यहाँ पास क्या निकाला जाता है, तो भारत का जो वृद्धि दर है, जो सालाना वृद्धि दर है, वो रियल जीडीपी से निकाला जाता है। और रियल जीडीपी किस पर बेस्ड है, तो स्थिर स्थिर बाजार भाव से निकाला जाता है। स्टेबल मार्केट प्राइस से रियल जीडीपी का ग्रोथ रेट निकाला जाएगा और वो कितना आ जाएगा तो 8.7 जो वित्तीय पूरा वर्ष का जो ग्रोथ रेट है वो रियल जीडीपी से ही निकाला जाता है। आई बात समझ में? एक बार इसे ध्यान से आप समझिएगा मैंने क्या कहा है कि 2011-12 का बेस प्राइस लिया जाएगा और उससे 2020-21 में कितना प्रोडक्शन हुआ वो देखा जाएगा, दस रुपए लेकर कितना प्रोडक्शन। फिर 2021-22 में भी सेम रेट को लेंगे और उसका प्रोडक्शन देखा जाएगा और इन दोनों में कंपैरिजन किया जाएगा कि दोनों में कितना रुपए का अंतर है। 20% का अंतर है, मतलब कितना है, 20% हमारा ग्रोथ रेट है। अगर मैं ऐसे ही निकालता इसका तो 8 पॉइंट कितना आ जाता, 7 आ जाता। आई बात समझे? तो याद रखिएगा रियल जीडीपी की ग्रोथ रेट से भारत के ग्रोथ रेट को देखा जाता है जो वित्तीय वर्ष का है। फिर है इंडिया विजन 2020 योजना आयोग के किस सदस्य की अध्यक्षता में तैयार किया गया था? ठीक है, ये क्या है 2020 एक क्या बनाया गया था कि हमारा विजन है कि 2020 में भारत में क्या-क्या होना चाहिए, उसको लेकर एक अध्यक्षता एक व्यक्ति करते हैं जो कि योजना आयोग के होते हैं और उनके द्वारा यहाँ पर से एक विजन प्रस्तुत किया जाएगा 2020 का और उसके अध्यक्ष होंगे श्याम प्रसाद गुप्त। याद रखिएगा श्यामा प्रसाद कहीं कहीं लिखा मिलेगा, कहीं कहीं श्याम प्रसाद गुप्ता लिखा मिलेगा। श्याम प्रसाद गुप्त वो क्या थे, उनका नाम था और उनके द्वारा ही क्या है, उनकी अध्यक्षता में इंडिया विजन 2020 बना था। अब वो रिलेवेंट भी नहीं रहा, वो खत्म हो चुका है। नीति आयोग ने सब कुछ चेंज कर दिया। फिर आते हैं भारतीय अर्थव्यवस्था के संदर्भ में वित्तीय वर्ष 2021-22 के चतुर्थ त्रैमासिक में वृद्धि दर क्या रही है। अब देखो यहाँ पास क्या बोल रहा है, 21-22 का त्रैमासिक वृद्धि दर। मैं यदि यहाँ पास 2020-21 लूं और यहाँ 2021-22, तो एक साल में चार क्वार्टर होते हैं, quarter one, quarter two, quarter three और क्वार्टर फोर। जाहिर सी बात है अप्रैल, मई और जून, अप्रैल, मई और जून का है ये, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, अंतिम क्वार्टर मतलब जनवरी, फरवरी और मार्च, ये अंतिम क्वार्टर। तो अंतिम क्वार्टर में मैं क्या करूंगा, सबसे पहले तो ये चेक करूंगा कि पिछले साल का अंतिम क्वार्टर में कितना प्रोडक्शन हुआ था, वो भी करंट मार्केट प्राइस से। करंट मार्केट प्राइस से मैं क्या निकालूंगा, जीडीपी निकालूंगा। मतलब मैं आज का ही प्रोडक्शन आज के ही भाव से देखूंगा, आज कितना प्रोडक्शन हुआ है, आज के भाव से कितना हुआ है। मैं करंट मार्केट प्राइस पर जीडीपी जब निकालूंगा तो इसे कहेंगे नॉमिनल जीडीपी, आभासी जीडीपी या नॉमिनल जीडीपी का नाम से जाना जाता है। वो स्टेबल मार्केट प्राइस था, ये करंट मार्केट प्राइस है, ठीक है, रियल जीडीपी। फिर मैं 2021-22 का निकालूंगा, सॉरी यहाँ 22 होगा, मैं 2021-22 का निकालूंगा कि इस साल कितना प्रोडक्शन हुआ, सेम करंट मार्केट प्राइस पर मैं क्या निकालूंगा, जीडीपी निकालूंगा।
और दोनों में कंपेयर करूँगा, केवल इन्हीं दोनों में कंपेयर करूँगा, पिछले साल के क्वार्टर से इस साल के क्वार्टर में कितना का बढ़ोतरी हुआ है, तो इस बार के क्वार्टर में कितना बढ़ोतरी हुआ था, तो 4.1 परसेंट का होगा। मतलब जो त्रैमासिक वृद्धि दर है वो नॉमिनल जीडीपी से ज्यादातर कैलकुलेट किया जाता है और जो वार्षिक वृद्धि दर है वो रियल जीडीपी से कैलकुलेट किया जाता है, क्योंकि उसमें अर्थव्यवस्था की असली पिक्चर पता चलती है कि उत्पादन बढ़ा है या उत्पादन कम हुआ है। फिर आते हैं सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रमों द्वारा लाभ तथा ब्याज की प्राप्ति किसका उदाहरण है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये। इसके लिए बजट की ओर चलना पड़ेगा। बजट, बजट में हम केवल आय के सेक्शन की बात करते हैं क्योंकि आय के बारे में। आय दो प्रकार से होते हैं, एक सरकार का विशुद्ध आय है जिसको बोलते हैं राजस्व, एक होता है सरकार का विशुद्ध आय जो नहीं है वो क्या है, गैर राजस्व या फिर पूंजीगत प्राप्ति। सरकार का वह कमाई जो सरकार के पास रह जाता है, सरकार को उसके लिए कोई अलग से खर्च नहीं करना पड़ता है, सरकार को कमाई मिल जाता है, साल भर में फिक्स होता है, उसे राजस्व आय कहते हैं। अब सरकार टैक्स लगाकर कमा सकती है या टैक्स के बिना कमा सकती है, जिसे बोलते हैं कर भिन्न राजस्व। एक होता है कर राजस्व और एक होता है कर भिन्न राजस्व की बात की जाती है, कर राजस्व और कर भिन्न राजस्व की। अब कर राजस्व में तो टैक्स कलेक्शन को ऐड कर देंगे भाई, प्रत्यक्ष कर और अप्रत्यक्ष कर, ये आ गया, टैक्स लगा के पैसा कमाया क्योंकि टैक्स रेवेन्यू है वो, तो टैक्स लगाकर पैसा कमाया। लेकिन सरकार के कुछ मशीन है, सरकार के कुछ उपक्रम है, सरकार के बहुत सारे संस्थान है जो कि कमाई करते हैं, वो कमाई सरकार का है। जब सरकार का है तो उसे हम वापिस नहीं करेंगे, वापिस नहीं करेंगे तो राजस्व आय में रखेंगे क्योंकि वो सरकार की कमाई है, वापिस नहीं करना है तो राजस्व आय, वो टैक्स भी नहीं है तो फिर उसे कहाँ रखते हैं, तो कर भिन्न में रखते हैं। कर भिन्न में ना बहुत कुछ शामिल हो जाता है, जैसे पीएसयू से होने वाला कमाई, जो पब्लिक सेक्टर यूनिट्स है उससे होने वाला कमाई, जो ब्याज मिलने वाला है सरकार को उससे होने वाला कमाई, जो सरकार को शुल्क मिलता है उससे होने वाला कमाई, जो सरकार को फीस मिलता है उससे होने वाला, और जो सरकार को अनुदान मिलता है उससे होने वाला कमाई, ये सब कुछ कहाँ आ जाता है, तो राजस्व आय में आता है। वो भी कर नहीं है तो कर भिन्न राजस्व, क्योंकि राजस्व आय वही होता है जो सरकार के दिन प्रतिदिन के कमाई है, सरकार को पता है कि इस साल वो कितना कमाने वाली है, तो ये सब टैक्स नहीं है और सरकार का खुद का कमाई है, इसीलिए कहाँ है तो कर भिन्न राजस्व में है। आंसर देखते हैं, कर भिन्न मतलब गैर कर राजस्व सेम होता है, कर का उल्टा गैर कर या कर का उल्टा कर भिन्न, तो यहाँ गैर कर राजस्व हमको बी ऑप्शन में मिलेगा, इसका मतलब है आंसर नंबर बी क्या हो जाएगा, उत्तर हो जाएगा। कर राजस्व तो हो ही नहीं सकता क्योंकि टैक्स है ही नहीं, और पूंजीगत प्राप्ति बोलना बेवकूफी होगा क्योंकि उसमें निवेश और ऋणों को रखा जाता है, या फिर जो हम विनिवेश करते हैं उनको भी वहां शामिल कर लिया जाता है। बढ़ते हैं अगले स्लाइड की ओर। अगला है FEMA, foreign exchange management act कब लागू किया गया है? फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट, पहले क्या होता था, फेरा चलता था, रेगुलरिटी एक्ट चलता था 1947 का ये एक्ट है, ये चला करता था। बाद में इसे अमेंड किया गया 1973 को और आरबीआई को यहाँ पर फॉरेन रिजर्व मनी का क्या है, संरक्षक घोषित कर दिया जाता है, घोषित कर दिया गया। बाद में जैसे ही उन्नीस सौ इक्यानवे में भारत में एलपीजी की नीति आती है, फॉरेन जो फॉरेन मुद्रा है, विदेशी मुद्रा भंडार, वो उसको बढ़ाने का प्रयास किया जाता है। उसी प्रक्रिया में फेरा को समाप्त करने की बात होती है और यह समाप्त भी हो जाता है 31 मई सन 2002 को। इस दिन यह क्या हो जाएगा, समाप्त हो जाएगा। लेकिन फेरा उससे, फेमा उससे पहले बन जाया रहेगा। 1999 का अधिनियम है किसका, तो फेमा का। फेमा जो लागू हुआ वो 1 जून सन 2000 से फेमा क्या हो जाएगा, भारत में लागू कर दिया जाएगा। तो याद रखना है, फेमा लागू हुआ कब, 1 जून सन 2000 को। एक्ट कब का है, तो 1999 का है। फेरा कब लागू हुआ था, तो 1947 को। 1973 में संशोधित है। उन्नीस सौ इक्यानवे में जैसे ही एलपीजी लागू होगा, फेरा को बंद करने की बात हो जाएगी और 31 मई सन 2002 को फेरा समाप्त हो जाएगा। विदेशी व्यापार से संबंधित है, कितना रुपए ले जा सकते हो, कितना ला सकते हो, कितना मुद्रा में परिवर्तनीयता हो सकती है, कितना नहीं हो सकती है, फॉरेन मुद्रा का कितना हम वो कर सकते हैं, किस प्रकार से संरक्षण कर सकते हैं, कितना कैश लेके जा सकते हैं, कितना लेके आ सकते हैं, कितना पेनल्टी लगेगा, कितना क्या होगा, सब कुछ इसी एक्ट के द्वारा बताया जाता है। विदेशी मुद्रा के संबंध में ये प्रावधान है। ऑप्शन नंबर ए इसका उत्तर हो जाएगा कि फेमा 1 जून सन 2000 को लागू हो गया था, लेकिन एक्ट कब का है, तो एक्ट है 1999 का है, जस्ट एक साल पहले का है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसके संदर्भ में कभी-कभी समाचारों में एम्बर बॉक्स, ब्लू बॉक्स और ग्रीन बॉक्स शब्द देखने को मिलते हैं? ये एक्चुअली मामला ना डब्ल्यूटीओ का है। डब्ल्यूटीओ विश्व के व्यापार को लेकर बनाने चल, विश्व व्यापार को चलाने वाली संस्था है, जो कि विश्व के व्यापार को चलाने का प्रयास करती है, अच्छे तरीके से करती है। तो इसने बोला कि कृषि का व्यापार भी तो हम ही देखेंगे। बोले ठीक है, देखो कोई दिक्कत नहीं कृषि का व्यापार। तो इसने बोला भाई कृषि का व्यापार तभी होगा ना जब कृषि को हम निजीकरण करेंगे, जब कृषि किसके हाथों में होगी, लोगों के हाथों में होगी। यदि कृषि सरकार करने बैठ जाए तो फिर तो दिक्कत है, बहुत दिक्कत है, क्योंकि अगर भारत अपने किसानों को उर्वरक देके, है ना, थोड़ा सब्सिडी दे दामों पर, बीज दे के, खाद दे के, ये सब दे के प्रोडक्शन कराएगा तो जाहिर सी बात है किसानों के लिए प्रोडक्शन सस्ता हो जाएगा। लेकिन वहीं पास एक विदेशी कंट्री जिसको सरकार से कोई सहायता नहीं मिल रही है, वहां का जो किसान है वो क्या करेगा, जब प्रोडक्शन करेगा तो उसे भारतीय किसान से ज्यादा प्रोडक्शन महंगा पड़ेगा, तो उसका जो मार्केट वैल्यू है या फिर उसका जो कमाई है वो कम हो जाएगा, भारतीय किसान का कमाई ज्यादा हो जाएगा। इसी को लेकर जो डब्ल्यूटीओ है वो तीन बॉक्स देता है। सबसे पहले देता है ग्रीन बॉक्स, बोलता है जितना खर्चा करना है करो, कोई दिक्कत की बात नहीं, कृषि क्षेत्र में आप जितना खर्चा, किस प्रकार का खर्चा भाई, तो आपदा प्रबंधन, भूमि सुधार करना चाहते हो कर लो, आपदा प्रबंधन करना चाहते हो करो, भूमि सुधार करना चाहते हो करो, पर्यावरण के संरक्षण की बात आती है वो करना चाहते हो करो, जो करना चाहते हो करो, वो ग्रीन बॉक्स में आएगा। और डब्ल्यूटीओ को इससे कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि ये तो सीधा प्रोडक्शन, सीधा प्रोडक्शन पे इफेक्ट नहीं करता है, वो उस देश की ग्रोथ, इकोनॉमी, जीडीपी, सामाजिक व्यवस्था सबको इफेक्ट करता है। फिर आता है यहाँ पास एम्बर बॉक्स या ब्लू बॉक्स को पहले देख लेते हैं। एक आता है ब्लू बॉक्स स्ट्रेटेजी। इसमें क्या होता है कि डब्ल्यूटीओ ये कहता है कि आप ना कुछ कुछ चीज कर सकते हो, जैसे यदि कोई किसान आपके यहाँ धान का पैदावार बहुत कर रहा है, जिससे कि आपके यहाँ धान की आपूर्ति बहुत हो चुकी है, धान का पैदावार अधिक हो रहा है, धान की आपूर्ति बहुत अधिक हो गई, तो धान का रेट क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। तो एक काम करो, इसको ना धान न लगाने का पैसा दो, इसको इतना पैसा दो कि ये धान लगा ही मत पाए, तब ये ब्लू बॉक्स होगा, तो ये भी मान्य है, कोई दिक्कत नहीं है इसके लिए। अब आता है एम्बर बॉक्स। एम्बर बॉक्स को लेकर ना डब्ल्यूटीओ चिढ़ा हुआ है। क्यों चिढ़ा हुआ है? क्योंकि इसमें वो कहता है कि आप किसान को एमएसपी देते हो जिससे उसको फायदा होता है, किसान को आप सब्सिडी देते हो उससे भी उसका फायदा होता है, किसान को आप जीरो प्रतिशत पर ब्याज देते हो वो भी उससे क्या है, फायदा होता है। तो उर्वरक पर सब्सिडी, बीजों पर सब्सिडी, उसके साथ साथ एमएसपी का लेना, ये सब क्या है, दिक्कत कर देता है एम्बर बॉक्स में। इसीलिए ये किसका मामला है, डब्ल्यूटीओ का मामला है। इंपॉर्टेंट है ये प्रश्न, ध्यान अच्छे से दीजिएगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है रुपए की परिवर्तनीयता से क्या तात्पर्य। अब देखो रुपए की परिवर्तनीयता, भारत में रुपए को चेंज कराना ऐसा थोड़ी है, 500 का नोट दिया 100 सौ ले लिया तो रुपए की परिवर्तनीयता, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। हम इसको ना फॉरेन मनी के रूप में देख रहे हैं, विदेशी भंडार के रूप में देख रहे हैं, हम इसे एक, एक विदेशी एक्सचेंज के रूप में देख रहे हैं कि कोई व्यक्ति भारत का, भारत के बाहर पैसा लेके जाना चाहता है तो कितने रुपए तक लेके जा सकता है और उसे कितने रुपए डॉलर मिलेंगे, डॉलर लेके आता है तो कितना रुपए लेके आ सकता है, वो सब मतलब किस प्रकार से भारत की मुद्रा या फिर एक देश की मुद्रा किसी और दूसरे या दूसरे देश की मुद्रा के साथ क्या है, चेंज हो सकता है, उसे बोलते हैं रुपए की परिवर्तनीयता। और इसका मतलब आंसर हो जाएगा कि रुपए को अन्य मुद्राओं में और अन्य मुद्राओं को एक रुपए में परिवर्तित करने के स्वतंत्र रूप से अनुज्ञा प्रदान करना क्या कहलाता है, तो रुपए की परिवर्तनीयता कहलाती है। कि मैं अगर क्या करता हूं, रुपए लेके जाता हूं डॉलर मिलेगा, डॉलर लेके आता हूं तो रुपए मिलेगा, यह है परिवर्तनीयता। लेकिन भारत सरकार ने ना चालू खाते पर तो इसे पूर्ण परिवर्तनीयता बनाया है, लेकिन पूंजी खाते पर इसे परिवर्तनीय नहीं बनाया। चालू खाता मतलब बताया था पिछले के लेक्चर में कि आपने एक फैक्ट्री से कार खरीदा और कार मंगाया भारत, तो ये चालू खाता। लेकिन आपने फैक्ट्री ही परचेस करके भारत को ही, भारत में ही क्या लगा दी, फैक्ट्री लगा दी, तो यह है पूंजीगत निवेश। तो पूंजी में अभी भी क्या किया गया है, तो पूरा परिवर्तनीयता नहीं है। आप एक बार लेके आ सकते हैं, लेकिन आपको पूरा एक्सचेंज में ये नहीं दिया जाएगा, याद रखिएगा। क्यों होगा इससे नुकसान? इससे नुकसान हो सकता है। भारत में यदि कोई व्यापारी छोड़ के जाना चाहता है तो वो अपना पूरा पैसा लगा के भाग जाएगा, पूरा का पूरा भाग जाएगा। इवन तक जब वो कुछ लगाने का प्रयास करेगा तो वो बोलेगा कि जब पूरी परिवर्तनीयता है तो मुझे निवेश करने की भी पूरी छूट होनी चाहिए। तो ये एक दो कंडीशन है जिसके कारण से भारत में रुपए को पूरा परिवर्तनीय नहीं बनाया गया है।
चालू खाता में तो बनाया गया, लेकिन पूंजी खाते में यह परिवर्तनीय नहीं है। पूंजी खाते में परिवर्तनीय के लिए तारापोर कमेटी बनी हुई है, तारापोर समिति, ठीक है, दो बार बनी थी, एक बार उन्नीस सौ छियानवे में बनी थी और एक बार 2006 में बनी थी। तो ये दो बार क्या किया गया है, तो यहाँ पर बनाया गया है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न हमारा मिलेगा, भारतीय अर्थव्यवस्था के संदर्भ में निम्नलिखित पर विचार कीजिए। ठीक है, विचार करते हैं, बैंक दर पर विचार करते हैं। बैंक दर क्या है भाई? तो बैंक दर में हम बैंक रेट की बात करते हैं जो आरबीआई लेती है किसके, किससे, वाणिज्यिक बैंकों से लॉन्ग टर्म, ठीक है, उनको जो लोन दिया जाता है उस पर लेती है। फिर आता है खुले बाजार की कार्रवाई, ये भी आरबीआई ही करती है, कोई दिक्कत नहीं है, दोनों आरबीआई के हाथ में है। पब्लिक ऋण ये सरकार के हाथ में, कितना डेप्थ लेना है और कितना नहीं। पब्लिक रेवेन्यू, तो रेवेन्यू भी सरकार के हाथ में है। लेकिन जब आरबीआई मौद्रिक नीति का परिचालन करता है करता है तो फिर वो बैंक रेट को लेता है और खुले बाजार की नीति को लेता है। इन दोनों को मौद्रिक नीति में नहीं लेता, इनको राजकोषीय नीति में गिना जाता है। इनको कहाँ गिना जाएगा? तो राजकोषीय नीति में गिना जाएगा। मतलब एक और दो को सही मानेंगे हम, ऑप्शन देख लेते हैं। तो एक और दो कहाँ सही है? तो एक और दो सी ऑप्शन में सही है, मतलब हमारा ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है, भारत में मुद्रास्फीति के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला ऑप्शन इसमें है, मुद्रा, भारत में जो मुद्रास्फीति का नियंत्रण केवल भारत सरकार का उत्तरदायित्व, गलत, आरबीआई का भी उत्तरदायित्व है इसमें, तो पहला ऑप्शन क्या है? गलत हो जाएगा यहाँ पर। मुद्रास्फीति के नियंत्रण में भारतीय रिजर्व बैंक की कोई भूमिका नहीं है, यह भी गलत, आरबीआई की ज्यादा भूमिका है, बल्कि भारत सरकार भी नियंत्रित करती है, अंतिम उत्तरदायित्व तो उसी का होता है, लेकिन आरबीआई बहुत बड़ा रोल निभाती है। घटा हुआ मुद्रा का परिचालन, मनी सर्कुलेशन, मुद्रा स्फीति के नियंत्रण में सहायता करता है, सही बात है। मुद्रा का सर्कुलेशन घटा दो आप मार्केट में, यदि मुद्रा का सर्कुलेशन घटा दो, ठीक है, आपके पास कल के दिन में मुद्रा है ही नहीं, आपके पास जेब में पैसा पड़ा ही नहीं है, मार्केट में पैसा कम है, आपके जेब गर्म नहीं है, आपकी जेब ठंडी पड़ी है, मार्केट में आपके पास पैसा ही नहीं है। इमेजिन रायपुर के मार्केट में पैसा नहीं है, तो क्या यहाँ कोई वस्तु बिकेगी? नहीं बिकेगी, तो डिमांड कम होगा। डिमांड कम होगा मतलब जब पैसा नहीं होगा तो, और जब डिमांड कम होगा तो जाहिर सी बात है दुकानदार क्या करेगा, उसे सस्ते दामों पर भी बेचने के लिए मजबूर हो जाएगा, मुद्रास्फीति कंट्रोल हो जाएगी, जो महंगाई बढ़ रही थी वो क्या हो जाएगी, कंट्रोल्ड हो जाएगी। तो ऑप्शन सी बिल्कुल सही है कि जो घटा हुआ जो मनी सर्कुलेशन होता है ना, वो क्या कर देता है कि वो मुद्रास्फीति को नियंत्रित कर देता है। इसीलिए जब भारत में मुद्रास्फीति बढ़ने लगती है तो आरबीआई ना रेट को बढ़ा देता है कि अब लोन लेना हुआ महंगा, अब ये लोन लेना हुआ महंगा, ताकि लोग डिमांड कम करें, और डिमांड कम करेंगे तो ऑटोमेटिक क्या हो जाएगा, मुद्रास्फीति कंट्रोल हो जाएगी। सी ऑप्शन बिल्कुल सही है, बढ़ा हुआ मुद्रास्फीति मुद्रास्फीति के नियंत्रण में सहायता करता नहीं, मुद्रा का परिचालन कम करना पड़ेगा आपको, तब ये कारगर है, वरना कारगर नहीं है। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही होगा यहाँ पर उत्तर। अगले प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। अगला प्रश्न है, किसी अर्थव्यवस्था में यदि ब्याज की दर को घटाया जाता है तो वह, बहुत इंपॉर्टेंट, किसी अर्थव्यवस्था में मैंने रेट्स को कम कर दिया है, रेपो रेट को कम कर दिया, बैंक रेट को कम कर दिया, एमएसएफ को कम कर दिया, बहुत कुछ को लेकर चीज हमने क्या किया है, रेट कम किया है, ये सब कम कर दिया है, ब्याज दर को क्या कर दिया, घटा दिया। ठीक, ये सब कम हो रहा है तो जाहिर सी बात है इंटरेस्ट रेट है जो बैंकों का वो भी क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। इससे होगा क्या, इससे तत्कालिक रूप से क्या होगा, लोग ना उत्साहित होंगे क्या करने के लिए, तो यहाँ पास वो निवेश करने के लिए उत्साहित होंगे, क्योंकि अब उसे बैंक, बैंक से ना ब्याज, कम ब्याज दर पर भी पैसा मिल रहा है, और जब उसे कम ब्याज दर पर पैसा मिलेगा तो वो निवेश करने के लिए क्या करेगा, उत्साहित होगा और वो अर्थव्यवस्था में निवेश करेगा। अर्थव्यवस्था में निवेश करेगा, लोग रोजगार प्राप्त करेंगे, लोग आय प्राप्त करेंगे, लोग ज्यादा खर्च करना चालू करेंगे, आय ज्यादा प्राप्त करेंगे तो बचत भी ज्यादा चालू, चालू करना प्राप्त करेंगे। लेकिन ये सब बाद में होगा। सबसे पहले तो जो पैसा कम ब्याज दर पर लिया जा रहा है उससे सबसे पहले तो हम क्या करेंगे, तो सबसे पहले हम निवेश करेंगे। उसके बाद देखो ज्यादा खर्च होगा तो ज्यादा टैक्स कलेक्शन भी होगा, ज्यादा आय हो रहा है तो ज्यादा टैक्स, तो सही सभी है, ये भी सही, ये भी सही, ये भी सही, लेकिन ज्यादा सही कौन है, तो सबसे इंपॉर्टेंट है कि अर्थव्यवस्था में वो सबसे पहले क्या बढ़ा देगा, तो निवेश को बढ़ाएगा। यूपीएससी का क्वेश्चन था ये, पूछा हुआ है, है ना, और यूपीएससी कभी नहीं बोलता कि आपको चारों ऑप्शन गलत देगा वो। इवन तक कोई भी पीएससी ये नहीं कहता कि आपका जो क्वेश्चन आ रहा है उसमें चारों ऑप्शन में से तीन ऑप्शन गलत है, एक सही है, उसका चयन कीजिए, कभी ऐसा नहीं कहता। उसमें लिखा होता है कि विद्यार्थी या अभ्यर्थीगण जो अधिकतम सही उत्तर है उसका चयन कीजिए, बस। बाकी ऐसा नहीं लिखा है कि तीन उत्तर गलत दिए गए हैं, एक सही है उसको चुन लो, ऐसा बिल्कुल नहीं है। यहाँ पर चारों भी सही हो सकते हैं। इकोनॉमी में ऐसे ही होता है, प्रत्यक्ष रूप से अप्रत्यक्ष रूप से हर बातों को यहाँ पर सही ठहराया जा सकता है। लेकिन जो सबसे इंपॉर्टेंट है, किस चीज के लिए ब्याज दर कम किया गया है, तो वो एकमात्र यहाँ पर रीजन होता है कि अर्थव्यवस्था में कैसे भी करके हमको क्या बढ़ाना है, निवेश बढ़ाना होता है। तो सबसे मेन मोटो है अर्थव्यवस्था में निवेश व्यय को बढ़ाना, निवेश को बढ़ाना, ये है कारण। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा कि मांग प्रेरित कीमत वृद्धि का कारण क्या है। मतलब देखो, मार्केट में इन्फ्लेशन आया है, मुद्रा स्फीति आया है भाई। मुद्रा स्फीति क्यों आया है, तो ये मांग के कारण आया है। बाजार है, बाजार में मांग है और आपूर्ति है। आपूर्ति कम कर दो, मांग वैसे ही बने रहेगा तो कीमत बढ़ जाएगा और ये मुद्रा स्फीति बनेगा। या फिर एक तरीका यह है कि मांग बढ़ा दो, आपूर्ति को स्थिर कर दो, तो फिर क्या होगा, मांग ज्यादा है, वस्तु आ नहीं रही है, तो क्या हो जाएगा, कीमत बढ़ जाएगा। लेकिन लोगों की मांग बढ़ेगी कैसे, तो मांग बढ़ेगी विदेशों से, यदि उसे ज्यादा पैसा मिलने लगेगा तो बढ़ जाएगी। अप्रत्यक्ष कर की लागत में कमी या अप्रत्यक्ष करों नहीं ना करो है, अप्रत्यक्ष करों की लागत है ना, नहीं उसके वृद्धि से तो ऐसा कुछ नहीं है। अप्रत्यक्ष कर की वृद्धि कर दोगे बहुत ज्यादा तो फिर लोग क्या है, सामान भी नहीं खरीदेंगे, तो दिक्कत हो जाएगा। तो बी ऑप्शन यहाँ पर गलत है, ये नहीं होगा।
उद्योगपति की ज्यादा आय, उद्योगपति कितना भी पैसा कमाए खर्चा तो उनका लिमिटेड ही होता है, है ना। ब्रांडेड सड्डी पहनते वो हमारे आपकी तरह, तो उनका खर्चा कम ही होता है। तो इस ये जस्टिफाई नहीं कर रहा है। कहने का मतलब है कि उद्योगपति ज्यादा कमाएँगे खर्च ज्यादा होगा, ये कोई जस्टिफिकेशन नहीं है यहाँ पर, ये गलत बात है, है ना। इसको जस्टिफाई नहीं कर सकते आप कि वो करेंगे ही ऐसा। हाइपोथेटिकल हो सकता है, पूरा उदाहरण में जा सकते हैं, लेकिन नहीं करना चाहिए, है ना। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, इसको भी नहीं मान के चलते हैं। आय के वितरण में असमानता, ये एक बार को हो सकता है। क्यों हो सकता है? क्योंकि देखो आय क्या है, कोई उच्च वर्ग आय वाला है और आय वाला है, खर्च तो दोनों करेंगे। उच्च आय वर्ग क्या करता है ना, कुछ भोग और विलासिता वाली चीजों को बात करता है, और यहाँ पास क्या है, मांग जो अगर मान लो कोई ज्यादा अच्छा कमाता है तो वो अच्छी मांगों को करेगा, और जो नॉर्मल चीजें की मांग है उसकी करेगा निम्न आय वर्ग वाला। तो उच्च आय वर्ग वाला कोई भोग विलासिता वाले चीजों की मांग करेगा, निम्न आय वर्ग वाला केवल जीने खाने के लिए, रहने के लिए, शिक्षा के लिए उसकी मांग करेगा। तो इस वाले क्षेत्र में ना क्या हो जाएगा, यहाँ वाले क्षेत्र में बढ़ोतरी हो जाएगी। किसकी बढ़ोतरी हो जाएगी भाई? तो इसकी बढ़ोतरी हो जाएगी मांग की, और मांग की बढ़ोतरी होगी तो मुद्रास्फीति तो होगा ही होगा। तो कुछ हद तक ये सही है, कुछ हद तक ये भी सही है, लेकिन जस्टिफिकल एकदम नहीं है कि उद्योगपतियों की ज्यादा आय बढ़ने से ऐसा कुछ जरूरी तो नहीं है, हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है। बी ऑप्शन तो गलत ही है, पहला और डी सही है, ठीक। अच्छा, क्वेश्चन में पूछा है सत्य नहीं है, तो दो और तीन बी और सी सत्य नहीं है। ऑप्शन देख लेते हैं, यदि केवल बी आया तो कंफ्यूजन हो जाएगा, केवल बी तो नहीं पूछ रहे हैं, पहला सही था तो ये ऑप्शन गलत, ये भी गलत, चौथा भी सही था तो ये भी गलत, तो दो और तीन क्या हो जाएगा हमारा, गलत हो जाएगा। मतलब गलत को पूछा है ना, जो दो और तीन गलत मतलब वो क्या है हमारा आंसर है, जो गलत वो आंसर। तो दो और तीन वहां पर गलत है तो वो क्या हो जाएँगे, तो वो उत्तर हो जाएँगे। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। फिर से चलिए विचार करते हैं। मिश्रित अर्थव्यवस्था में उत्पादन के कुछ क्षेत्रों में सामाजिक कल्याण को ध्यान में रखकर ही निर्णय लिए जाते हैं। देखिए, यदि इसे समझना है ना तो आप बाजार को समझिए। बाजार मांग और आपूर्ति पर टिका हुआ है, डिमांड और सप्लाई पर। आपूर्ति कौन कर रहा है ये डिपेंड करता है। यदि आपूर्तिकर्ता सरकार है तो समाजवादी अर्थव्यवस्था, यदि आपूर्तिकर्ता निजी व्यक्ति है तो फिर वो क्या है, पूंजीवादी अर्थव्यवस्था। तो भारत में ना मिक्स्ड इकोनॉमी का कॉन्सेप्ट है, इन दोनों को मर्ज कर दिया गया और इनको क्या बनाया गया, तो मिश्रित अर्थव्यवस्था वाला देश बना दिया गया। मतलब भारत में सरकारी क्षेत्र भी है और निजी क्षेत्र भी है, दोनों क्षेत्र काम करते हैं। जैसे भिलाई स्टील प्लांट और जैसे जिंदल स्टील प्लांट, दोनों काम करते हैं। सरकार कर ही क्यों रही है यह भी इंपॉर्टेंट है। तो सरकार इसलिए कर रही होती है दोस्तों ताकि वो निम्न वर्गों का भला कर सके।
यदि सरकार के पास आज इकोनॉमी राइट्स नहीं होंगे, जैसे अमेरिका में बहुत कम भला कर पाती है गरीबों का, जो पूंजीवादी देश है वहां तो पूरा का पूरा निजी व्यक्ति है, और निजी व्यक्ति क्यों भला करने देगा भाई सरकार को? बोलेगा ना नहीं भला नहीं करेगी सरकार, वो खुद से करना चाहे तो कर लेंगे, खुद से ऊपर उठना चाहे तो उठेंगे, नहीं उठना चाहते तो मत उठने दो। लेकिन जब यहाँ पर मिक्स इकोनॉमी की बात की जाती है तो यहाँ पर ना अर्थव्यवस्था में तीन क्षेत्रों में बांट दिया जाता है, सरकार, उच्च वर्ग और निम्न वर्ग। निम्न वर्ग का कल्याण कौन करेगी? तो सरकार करेगी और उसको उच्च वर्ग में भेजेगी और उच्च वर्ग खुद का कल्याण कर लेगा, कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो पहला ऑप्शन यही है कि मिश्रित अर्थव्यवस्था में उत्पादन के कुछ क्षेत्रों में सामाजिक कल्याण को ध्यान में रखकर ही निर्णय लिए जाते हैं। जी हाँ, सामाजिक कल्याण को ध्यान में रखकर बहुत सारे निर्णय लिए जाते हैं मिश्रित अर्थव्यवस्था वाले देश में, ताकि इन निम्न वर्गों का क्या हो सके, कल्याण किया जा सके, सरकार इनका कल्याण कर सके। ठीक है, उत्पादन के कुछ क्षेत्रों में ऐसा किया जाता है कि ये वाला चीज का उत्पादन निजी क्षेत्र नहीं करेगा, हम करेंगे, इसको हम फिर से बनाएंगे, इसको ऐसा बनाना चाहिए, उसे बनाना चाहिए, ये सब टारगेट कर दिया जा सकता है। फिर आती है समाजवाद में संपत्ति का अधिकार किसी भी तरीके से नहीं होता है। जी हाँ, नहीं होता, क्योंकि सरकारी अर्थव्यवस्था को समाजवादी अर्थव्यवस्था कहा जाता है। और इसमें देखो पूरा का पूरा आपूर्ति कौन कर रहा है? आपूर्ति सरकार कर रही है। आपूर्ति करने के लिए फैक्ट्री लगाना पड़ता है जी, और फैक्ट्री का मालिक कौन है? सरकार है। मतलब फैक्ट्री का मालिक निजी व्यक्ति नहीं है। तो जो कार्ल मार्क्स की जो समाजवाद की अवधारणा थी उसके हिसाब से तो ये बिल्कुल सही है कि समाजवादी अर्थव्यवस्था में कभी भी निजी संपत्ति नहीं होती है। लेकिन हमारे संविधान में संपत्ति का अधिकार है। जी हाँ, हमारे संविधान के अनुच्छेद 300 क में क्या दिया हुआ है? तो विधिक अधिकार है। कौन सा अधिकार? संपत्ति का अधिकार एक विधिक अधिकार है। तो दोनों ऑप्शन सही है, कूट मिला लेते हैं, एक और दो दोनों सही। सी ऑप्शन में मिलेगा हमें एक और दो दोनों सही, उत्तर आपका आंसर मिल जाएगा आपको। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न, निर्यात के फायदे और नुकसान के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। अच्छा, निर्यात के फायदे और नुकसान कथन ही पढ़ लेते हैं। वैसे तो बहुत सारे फायदे हैं, बहुत सारे नुकसान भी हैं, कई सारे नुकसान कई सारे फायदे हैं। पहला, निर्यात बढ़ने से विदेशी मुद्रा का भंडार बढ़ता है। बिल्कुल सही, बढ़ेगा, क्यों नहीं बढ़ेगा। भारत, भारत से एक वस्तु बिक गया भारत अमेरिका में, अमेरिका वाला क्या गांधी जी वाला नोट भेजेगा? नहीं, वो भेजेगा डॉलर। डॉलर भेजेगा तो भारत के विदेशी मुद्रा भंडार में क्या है, वो इकट्ठा होते चले जाएगा। निर्यात करते चले जाओ पैसा आते चले जाएगा, निर्यात करते चले जाओ पैसा आता चले जाएगा। तो निर्यात बढ़ने से क्या बढ़ जाता है? विदेशी मुद्रा का भंडार बढ़ जाता है। विदेशी मुद्रा भंडार बढ़ने से, विदेशी मुद्रा का भंडार बढ़ने से जिसकी परिणति घरेलू मुद्रा की मात्रा में बढ़ोतरी होगी, इस प्रकार से महंगाई बढ़ेगी। होता है यदि बहुत ज्यादा निर्यात करना चालू कर देते हैं हम, और जो कि होगा अच्छी बात है निर्यात करना, ऐसा नहीं है, तो इससे होगा क्या, डॉलर आते चले जाएगा। और डॉलर भारत में तो चलता नहीं, तो भारत उस डॉलर के बदले क्या पंप इन करेगा अपने मार्केट में? तो अपने मार्केट में वो क्या करेगा, अपने मार्केट में मुद्रा भेजेगा, रुपए भेजेगा, पैसे भेजेगा।
डॉलर आएगा, डॉलर के बदले क्या आ जाएगा भारत के मार्केट में, रुपए आ जाएगा। तो विदेशी मुद्रा बढ़ने से भारत में क्या बढ़ने लगेगा, तो भारत में रुपए भी बढ़ने लगेगा और मुद्रा का रुपए बढ़ेगा, रुपए बढ़ेगा तो मुद्रा का परिचालन भी बढ़ेगा और मुद्रा का परिचालन बढ़ेगा तो उससे महँगाई बढ़ेगी ऑटोमेटिक। क्योंकि इससे कुछ प्रश्न पहले हमने समझा था कि मुद्रा का परिचालन यदि कम होता है तो फिर महँगाई कम हो जाती है, मुद्रास्फीति कम हो जाती है। लेकिन मुद्रा का परिचालन बढ़ता है, मुद्रा का सर्कुलेशन बढ़ता है, मुद्रा भी बढ़ जाती है मार्केट में, तो महँगाई बढ़ेगी। दोनों ऑप्शन सही है यहाँ पास, ठीक है। और सत्य पूछा है, दोनों ऑप्शन सही है, देखते हैं तो एक और दो दोनों सही किसमें मिलेगा, तो सी ऑप्शन हमें मिल जाएगा। एक और दो दोनों यहाँ पास क्या है, तो सही है। तो आपके पास अभी जो 20 प्रश्न थे वो यहाँ पर खत्म हो चुके हैं। आने वाले जो भी एग्जाम होंगे, चाहे वो व्यापम को लेकर हो, चाहे वो cgpsc को लेकर हो, उसमें ये समान रूप से लाभदायक होंगे। मैं आपसे अगली कड़ी में यही मिलूंगा अर्थव्यवस्था के कुछ और प्रश्नों को लेकर, और हम कुछ और थ्योरीज को यहाँ पर समझेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।